नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel First Investment. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड लेना है प्लस निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सेटअप रह सकता है। सो प्रोबेबली मैं अभी अपने होम में नहीं था, सो मेरे पास डेस्कटॉप नहीं था, बट मैं फ़ोन के थ्रू आप लोगों के लिए वीडियो अपलोड कर रहा हूँ एंड फ़ोन पे भी अब सूटेबल है कि हम चार्ट्स को एनालाइज कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर अपलोड कर रहा हूँ। सो ये सबसे पहला स्टॉक जो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ विच इज़ टाटा एलेक्सी, आप यहाँ देख सकते हैं। सो टाटा एलेक्सी भी स्टॉक मैंने आप लोगों को आज रिकमेंड करा था। इसका एक बार चार्ट एनालिसिस में दोबारा आप लोगों को करके दिखा देता हूँ। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये एक रेजिस्टेंस था, ठीक है, एक डबल टॉप टाइप सिनेरियो बना था एंड एक लाइन अगर आपको मैं इधर से बना के दिखाता हूँ, यस, आप यहाँ देख सकते हैं। तो स्टॉक ने करा क्या, स्टॉक आप देख सकते हैं यहाँ पर रेजिस्टेंस था, यहाँ रेजिस्टेंस था, स्टॉक ने ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद दोबारा यहाँ पर आया एंड यहीं पर ही रीटेस्ट करके दोबारा ऊपर जा रहा है। तो राइट नाउ ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 1650 पे। आप यहाँ पर बाई इनिशिएट कर सकते हैं अबव 1653 के ऊपर। जो भी टारगेट्स और लेवल्स होंगे, किस प्राइस पे आपको बाय करना है, वो लेवल्स आप लोगों को Telegram Channel के थ्रू प्रोवाइड हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन पे नीचे लिंक है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं तो नेक्स्ट स्टॉक, नेक्स्ट स्टॉक है सनफार्मा। सनफार्मा पे आप देख सकते हैं कि ये एक रेजिस्टेंस था, इस रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक करा, ब्रेक करने के बाद स्टॉक ऊपर गया, दोबारा नीचे आया, रीटेस्ट करा एंड दोबारा ऊपर जा रहा है। तो अगर मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाता हूँ इस लेवल पे, ठीक है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस लेवल से ये यहाँ से विक बना के क्रिएट करके अब स्टॉक ऊपर जा रहा है। तो ये जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करेगा, राइट नाउ स्टॉक ट्रेड कर रहा है 577 पे। तो जैसे ये 578 के ऊपर जाएगा तो हमारे लिए एक बाय सेटअप जनरेट हो जाएगा, जो प्रॉबेबली इसे 585 तक लेकर जा सकता है कल इंट्राडे के अंदर। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर भी आप लोग एक ट्रेड इनिशिएट करते हुए चल सकते हैं, ठीक है। और next share is Amara Raja battery. Amara Raja batteries पे आप देख सकते हैं कि एक अपमूव आई, एक अपमूव आने के बाद इसने एक cup and handle type of formation बनाया, ये देख सकते हैं ये कप है एंड ये एक हैंडल है एंड इसका ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है। सो इसका जो ब्रेकआउट आया वो आया 950 के ऊपर। अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 952 पे, ठीक है। थोड़ा सा ऊपर हायर साइड पे एक रेजिस्टेंस है जो कि है 953.5 पे। तो जैसे ही 953.5 को ब्रेक करता है हमारे लिए यहाँ पर एक बाय सेटअप जनरेट हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो भी परफेक्ट इसकी एनालिसिस है, चार्ट्स जो भी परफेक्ट हैं वो मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा। और शेयर किस तरीके से करूंगा मैं नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दूंगा इन चार्ट्स का, आप क्लिक करके इनकी एनालिसिस को पूरा देख सकते हैं और एजुकेशन पर्पज़ के लिए अपने पास रख सकते हैं कि कल जब मार्केट ओपन हो तो आपके पास ये चार्ट्स ऑलरेडी हो और आप उसके बेसिस पे ट्रेड ले पाओ, ठीक है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन पे इनके चार्ट्स के मैं लिंक डाल दूंगा, आप जाके चार्ट्स को अच्छे से स्टडी कर सकते हैं। Next stock is जुबिलेंट फूड, ये हमारा फोर्थ स्टॉक है। अगर आप इस पर एनालिसिस चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये एक लेवल था जहाँ से हम लोगों ने क्या देखा था कि एक बाइंग I and buying आने के बाद अगर आप इधर देखेंगे, देखिए ये रेजिस्टेंस था, इसका ब्रेकआउट दिया, रीटेस्ट करा एंड रीटेस्ट करने के बाद दोबारा ऊपर जा रहा है एंड जो इसका एक प्रीवियस हाई था, अगर आपको मैं इसका प्रीवियस हाई दिखाता हूँ, आप ये चेक करिएगा, ये देख सकते हैं ये इसका प्रीवियस हाई था। प्रीवियस हाई के ऊपर इसने जाके अपनी क्लोजिंग दे दी है। राइट नाउ ये जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है ये ट्रेड कर रहा है 2670 पे। सो हम लोग अपना एक बाय सेटअप जनरेट कर सकते हैं एट विच लेवल 2673 के ऊपर हम लोग अपना एक बाय सेटअप को जनरेट कर सकते हैं, क्योंकि ये रीटेस्ट करने के बाद अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक कर रहा है, तो स्विंग हाई को ब्रेक करने के बाद चांसेस आर हाई कि ये स्टॉक और ऊपर जा सकता है, तो कल ये एक अच्छी मूवमेंट दे सकता है। तो स्टॉक को भूलिएगा मत। And our last stock is Oberoi Realty. तो ओबरॉय रियल्टी पे अगर आप देखेंगे, देखिए एक शार्प अपमूव आई, फिर कंसोलिडेट करा एंड उसके बाद अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक करा और एक अच्छी सी रैली हमें देखने को मिली। अच्छी रैली देखने के बाद क्या कर रहा है, फिर ये फिर कंसोलिडेट कर रहा है एंड इसने आज अपने एक प्रीवियस हाई को ब्रेक कर गया। अगर मैं आप लोगों को लेवल्स दिखाता हूँ और एक फ्लैग एंड पोल का भी ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है, आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है। इसने एक शार्प अपमूव दिखाई, शार्प अपमूव दिखाने के बाद एक पोल क्रिएट करा एंड फ्लैग क्रिएट करा, एक रेंज क्रिएट करी एंड इसके ऊपर ब्रेकआउट दे सकता है। तो ये पर्टिकुलर स्टॉक ट्रेड कर रहा है अभी three five thirty five point sixty पे। आप एक बाय सेटअप जो है इसका जनरेट हो सकता है अबव 538, 538 के ऊपर आप इस पर एक बाय अपॉर्चुनिटी इनिशिएट कर सकते हैं एंड चांसेस आर हाई कि ये 550, 555 तक भी जा सकता है। तो ये पांच स्टॉक्स थे जो आप लोगों को बताए गए हैं। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की और चेक करते हैं कि कल वो कैसा परफॉर्म कर सकते हैं। या सो अगर हम लोग निफ्टी को देखते हैं तो निफ्टी पे जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये एक रेंज बन रही है, ये देखिएगा ये एक रेंज बन रही है। इस रेंज का हम लोगों ने देखा था एक ब्रेकआउट आया इस लेवल से, एक गैप अप ओपनिंग हम लोगों को देखने को मिली थी, एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। गैप अप ओपनिंग के बाद स्टॉक इस लेवल पे एक रेंज करा, ठीक है, एक रेंज क्रिएट करा, उसके बाद रेंज का ब्रेकआउट दिया। ब्रेकआउट देने के बाद ये दोबारा रीटेस्ट करा अपने रेंज को एंड दोबारा ऊपर जा रहा है। सो येस, यहाँ पर एक बाइंग सेटअप जनरेट हो सकता है, बट एक बात पे कॉशियस रहेगा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि 13,700 तक स्टॉक जा सकता है, मतलब प्रोबेबली जो इंडेक्स है वो 13,700 से लेके 13,750 तक जा सकता है। सो प्रोबेबली बिल्कुल उसके पास ट्रेड कर रहा है, तो चांसेस आर हाई. मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपके पास जो भी होल्डिंग्स हैं उनको कम करना शुरू करिए, प्रॉफिट टेकिंग स्टार्ट करिए, क्योंकि मार्केट अब यहाँ से शायद एक थोड़ा सा फॉल ले, ठीक है, बिकॉज अपने रेजिस्टेंस की तरफ ये बढ़ रही है एंड रेजिस्टेंस से एक फॉल ले सकती है बिकॉज एक हाई लाइफ टाइम हाई को ब्रेक करा है इसने, ठीक है।
एक रेंज का ब्रेकआउट दिया गैप अप के साथ, गैप को फिल नहीं करा है, चांसेस आर हाई कि एक बार ये नीचे आ जाए, ठीक है। एक गैप अप ओपनिंग और दे सकता है, almost seven thirteen thousand seven hundred seven fifty तक जा सकता है, उसके बाद ही हमें एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिले। तो यहाँ पर हम लोग अपना बाय सेटअप अभी भी जनरेट कर रहे हैं, बट विथ कॉशियस। अगर मैं निफ्टी को हटा के बैंक, बैंक निफ्टी की बात बताऊं तो बैंक निफ्टी ने ब्रेकआउट नहीं दिया अभी तक। आप देख सकते हैं, अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ, ये देखिएगा, ये एक रेंज थी, ठीक है, बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी ने एक ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट देने के बाद हम लोगों ने क्या देखा, एक रेड कैंडल बनी, जिस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक रेड कैंडल बनी, उसके बाद स्टॉक हल्के हल्के इंडेक्स नीचे आते रहे, ठीक है। तो अभी तक इसने ब्रेकआउट नहीं दिया, मतलब कि इसने क्लोजिंग नहीं दी है थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड के ऊपर, और निफ्टी ने क्लोजिंग दे दी है अपनी थर्टी थाउजेंड फाइव एट्टी के ऊपर। तो निफ्टी हमारे लिए बाय है, बैंक निफ्टी हमारे लिए बाय तभी होगा जब ये क्लोजिंग देगा थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड के ऊपर, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे, अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखेगा ये एक ट्रेंड लाइन बनती हुई आ रही है, तो प्रॉबेबली ये आ सकता है थर्टी थाउजेंड फाइव फिफ्टी तक स्टॉक, ठीक है। ऑलमोस्ट सौ रुपये की एक करेक्शन निफ-, बैंक निफ्टी दिखा सकता है। तो मैं बैंक निफ्टी पे भी बाय सेटअप के लिए नहीं हूँ, बट निफ्टी हम लोग नीचे से बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी एनालिसिस। ये पूरी एनालिसिस आप लोगों के साथ परफेक्ट चार्ट्स के साथ शेयर कर दूंगा, नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दूंगा पांचों स्टॉक्स के लिए, निफ्टी और बैंक निफ्टी के, कि आप इजीली देख पाएँ और जब कल मार्केट ओपन हो तो आप उसके थ्रू एनालिसिस करके ट्रेड कर पाएँ, ठीक है। वो ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा आप लोगों के लिए। सो हम लोग एंड करते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो को, इस सेशन को, और मिलते हैं आप लोगों से कल एक वीडियो पे।